नया दिन, नई खबर, हर बड़ी खबर पर हमारी नजर, खबर जिसका हम पर, आप पर और देश की सियासत पर होगा असर। और इस बड़ी खबर के हर पहलू पर बजेगा नगाड़ा, क्योंकि यह है जनता का अखाड़ा। नमस्कार, मैं हूं आनंद नरसिम्हन। अखाड़ा में आज सबसे पहले बात संसद के मानसून सत्र में जारी महाभारत की। संसद में आज भी विपक्ष का हंगामा जारी है और मानसून सत्र के आखिरी हफ्ते में भी हालात सुधरते नहीं दिख रहे। पहले की तरह आज भी दोनों सदनों में हंगामा हो रहा है। अलग अलग मुद्दों पर विपक्ष की ओर से हंगामा किया जा रहा है। हंगामे के बाद लोकसभा और राज्यसभा दोनों की कार्यवाही अब दो बजे तक स्थगित कर दी गई है। सदन में दोनों तरफ, लोकसभा में भी राज्यसभा में भी हमने विपक्ष का हंगामा ही देखा।
लेटर प्लान तैयार करना और जिसका मैं
शोर शराबा ज्यादा, तमाशा ज्यादा, काम कम, चर्चा कम, वाद विवाद कम।
दो साल में लगभग चौरासी हजार दो सौ और अठारह वितरित वितरित किए हैं और लगभग।
और हंगामे पर लोकसभा स्पीकर ओम बिरला ने क्या कहा वो भी आपको सुनाते हैं।
अन्य सदस्यगण, आज सदन में सात से ज्यादा मैंने किसानों के महत्वपूर्ण मुद्दे लिए। मैं चाहता था कि किसानों के मुद्दों पर आप प्रश्नकाल में माननीय मंत्री जी से सवाल पूछें, उनकी समस्या का समाधान हो, लेकिन आप किसान के मुद्दों पे चर्चा नहीं करना चाहते, संवाद नहीं करना चाहते, तख्तियां ले रहे हैं, नारेबाजी कर रहे हैं। माननीय सदस्यगण, ये सदन आपका है, इसका सम्मान और मर्यादा रखने आपकी जिम्मेदारी है। आपको देश की जनता ने इसलिए चुनकर भेजा था, आप अपनी बात रखें, किसान के मुद्दों की बात रखें, लेकिन आप नारेबाजी कर रहे हैं, तख्तियां ले रहे हैं, ये उचित नहीं है।
अमिताभ सिन्हा हमारे साथ जुड़ेंगे, विक्रांत यादव भी जुड़ रहे हैं। विक्रांत, सदन में सिर्फ कोलाहल, हंगामा, धरनाबाजी यही हम देख रहे हैं। ना वाद विवाद हो रहा है, ना सवाल पूछे जा रहे हैं। विपक्ष जिस जिन जिन विषयों पर सरकार को घेरने की बात करता था, ये पूछता था कि भाई देखिए आप संसद का सत्र क्यों नहीं बुला रहे हैं, जब बुलाया तो एक विषय छोड़ के दूसरा। ऐसा लग रहा है कि ये लोग हॉप स्किप जंप खेल रहे हैं कि इस विद्य इस विषय पर अगर सरकार चर्चा करने को तैयार है तो फिर अगला विषय पकड़ लिया या फिर किसी और विषय को पकड़ लिया। कोविड पर अब तक ठीक से ढंग से चर्चा नहीं हुई है।
कोविड पर आनंद सिर्फ राज्यसभा में चर्चा हुई, लोकसभा में तो हो ही नहीं पाई, जिसके लिए उम्मीद की जा रही थी कि लोकसभा में विपक्ष इसे जोरदार तरीके से उठाएगा। लेकिन एक बात जो चिंता करने वाली है कि जब संसद का सत्र शुरू हो रहा था तो उससे एक दिन पहले जो बैठक हुई थी, उस बैठक में विपक्ष की तरफ से तमाम वो मुद्दे उठाए गए थे जिस पर वो चर्चा चाहते थे और वो सीधे सीधे आम जनता से जुड़े हुए थे, चाहे वो कोविड का मुद्दा हो या फिर महंगाई का मुद्दा हो, तेल की बढ़ी हुई कीमतों का मुद्दा हो। लेकिन जिस दिन संसद सत्र शुरू होने वाला था उससे एक शाम पहले सामने पेगासस का मामला आया और उसके बाद विपक्ष की पूरी रणनीति बदल गई। हालांकि इसमें भी मैं कहूंगा कि जो विपक्ष भी इस मामले में, जो विपक्ष की बड़ी पार्टियां हैं, खास तौर पर कांग्रेस हो, टीएमसी हो या फिर डीएमके हो, इन पार्टियों के लिए, क्योंकि इनके सामने अभी टीएमसी का चुनाव बंगाल में हो चुका है, कोई चुनाव है नहीं, उनके नेता अभिषेक बनर्जी के नाम को लेकर के वो हंगामा कर रहे हैं और उनको ये लग रहा है कि पेगासस के मुद्दे पर वो सरकार को बड़े पैमाने पर घेर रहे हैं और इसका नुकसान सरकार को भुगतना पड़ेगा। जबकि जो छोटी पार्टियां हैं वो इस बात को लेकर चिंतित है कि वो संसद के मानसून सत्र का इंतजार कर रहे थे कोविड पर सरकार को घेरने के लिए, महंगाई पर घेरने के लिए, लेकिन जनता से जुड़े हुए मुद्दे नहीं उठ पा रहे। तो निश्चित तौर पर सरकार इन सब चीजों को लेकर के सरकार भी चिंतित है और राज्यसभा में एक सहमति बनी थी, कोविड पर हमने चर्चा देखी थी, लेकिन बावजूद उसके राज्यसभा में चर्चा होने के बाद भी लोकसभा में उस पर चर्चा नहीं हो पाई और अब केवल ऐसा लग रहा है कि विपक्ष केवल और केवल पेगासस के मुद्दे पर लामबंद हो गया है और विपक्ष की जो बड़ी पार्टियां हैं उन्होंने विपक्ष के मुद्दे को हाईजैक करके सिर्फ पेगासस को अपना मुद्दा बना लिया है और छोटी पार्टियां अपने मुद्दे को नहीं उठा पा रही हैं।
सबसे बड़ी बात यह है कि पेगासस पर भी जब सरकार का जवाब आ रहा था तो विपक्ष सुनने को तैयार नहीं था और उनके पर्चे फाड़ दिए थे। ऐश्वर्या वैष्णव के हाथ से पर्चा छीनकर उसको फाड़ भी दिए, फाड़ दिया गया। उसके बाद सरकार ने कहा अब इस पर कोई चर्चा नहीं होगी। अमिताभ सिन्हा हमारे साथ जुड़ रहे हैं न्यूज रूम से, विक्रांत बने रहिए हमारे साथ। मानसून सत्र क्या ऐसे ही बह जाएगा अमिताभ?
देखिए, विपक्ष गतिरोध से आगे बात नहीं करना चाहता आनंद, पहली बात। दूसरी बात, सरकार अपनी तरफ से तमाम प्रस्ताव दे रही है कि
ऊंचाई पर ले जा रहा है। गुजरात सरकार ने हमारी बहनों, हमारे किसानों, हमारे गरीब परिवारों के हित में हर योजना को सेवा भाव के साथ जमीन पर उतारा है। आज गुजरात के लाखों परिवारों को पीएम गरीब कल्याण अन्न योजना के तहत एक साथ मुफ्त राशन वितरित किया जा रहा है। ये मुफ्त राशन वैश्विक महामारी के इस समय में गरीब की चिंता का काम करता है, उनका विश्वास बढ़ाता है। ये योजना आज से प्रारंभ नहीं हो रही है, योजना तो पिछले एक साल से करीब करीब चल रही है, ताकि इस देश का कोई गरीब भूखा न सो जाए। मेरे प्यारे भाइयों बहनों, गरीब के मन में भी इसके कारण विश्वास पैदा हुआ है। ये विश्वास इसलिए आया है क्योंकि उनको लगता है कि चुनौती चाहे कितनी भी बड़ी हो, देश उनके साथ है। थोड़ी देर पहले मुझे कुछ लाभार्थियों के साथ बातचीत करने का अवसर मिला। उस चर्चा में मैंने अनुभव भी किया कि एक नया आत्मविश्वास उनके अंदर भरा हुआ है। साथियों, आजादी के बाद से ही करीब करीब हर सरकार ने गरीबों को सस्ता भोजन देने की बात कही थी। सस्ते राशन की योजनाओं का दायरा और बजट साल दर साल बढ़ता गया, लेकिन उसका जो प्रभाव होना चाहिए था वो सीमित ही रहा। देश के खाद्य भंडार बढ़ते गए, लेकिन भुखमरी और कुपोषण में उस अनुपात में कमी नहीं आ पाई। इसका एक बड़ा कारण था कि प्रभावी डिलीवरी सिस्टम का न होना, और कुछ बीमारियां भी आ गई व्यवस्थाओं में, कुछ कटकी कंपनी भी आ गई, स्वार्थी तत्व भी घुस गए। इस स्थिति को बदलने के लिए साल 2014 के बाद नए सिरे से काम शुरू किया गया। नई टेक्नोलॉजी को इस परिवर्तन का माध्यम बनाया गया। करोड़ों फर्जी लाभार्थियों को सिस्टम से हटाया, राशन कार्ड को आधार से लिंक किया और सरकारी राशन की दुकानों में डिजिटल टेक्नोलॉजी को प्रोत्साहित किया गया। आज परिणाम हमारे सामने हैं। भाइयों और बहनों, 100 साल की सबसे बड़ी विपत्ति सिर्फ भारत पर नहीं, पूरी दुनिया पर आई है, पूरी मानव जात पर आई है।
आजीविका पर संकट आया, कोरोना लॉकडाउन के कारण काम धंधे बंद करने पड़े, लेकिन देश ने अपने नागरिकों को भूखा नहीं सोने दिया। दुर्भाग्य से दुनिया के कई देशों के लोगों पर आज संक्रमण के साथ-साथ भूखमरी का भी भीषण संकट आ गया है। लेकिन भारत ने संक्रमण की आहट के पहले दिन से ही इस संकट को पहचाना और इस पर काम किया। इसलिए आज दुनिया भर में प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की प्रशंसा हो रही है। बड़े-बड़े एक्सपर्ट इस बात की तारीफ कर रहे हैं कि भारत अपने 80 करोड़ से अधिक लोगों को इस महामारी के दौरान मुफ्त अनाज उपलब्ध करा रहा है। इस पर 2 लाख करोड़ रुपए से अधिक यह देश खर्च कर रहा है। मकसद एक ही है, कोई भारत का मेरा भाई बहन, मेरा कोई भारतवासी भूखा न रहे। आज 2 रुपये किलो गेहूं, 3 रुपये किलो चावल के कोटे के अतिरिक्त हर लाभार्थी को 5 किलो गेहूं और चावल मुफ्त दिया जा रहा है। यानी इस योजना से पहले की तुलना में राशन कार्ड धारियों को, धारकों को लगभग डबल मात्रा में राशन उपलब्ध कराया जा रहा है। ये योजना दिवाली तक चलने वाली है। दिवाली तक किसी गरीब को पेट भरने के लिए अपनी जेब से पैसा नहीं निकालना पड़ेगा। गुजरात में भी लगभग साढ़े तीन करोड़ लाभार्थियों को मुफ्त राशन का लाभ आज मिल रहा है। मैं गुजरात सरकार की इस बात के लिए भी प्रशंसा करूंगा कि उसने देश के दूसरे हिस्सों से अपने यहां काम करने वाले श्रमिकों को भी प्राथमिकता दी। कोरोना लॉकडाउन के कारण प्रभावित हुए लाखों श्रमिकों को इस योजना का लाभ मिला है। इसमें बहुत सारे ऐसे साथी थे जिनके पास या तो राशन कार्ड था ही नहीं या फिर उनका राशन कार्ड दूसरे राज्यों का था। गुजरात उन राज्यों में है जिसने सबसे पहले one nation one ration card की योजना को लागू किया।
One nation one ration card का लाभ गुजरात के लाखों श्रमिक साथियों को हो रहा है। भाइयों और बहनों, एक दौर था जब देश में विकास की बात केवल बड़े शहरों तक ही सीमित होती थी। वहां भी विकास का मतलब बस इतना ही होता था कि खास खास इलाकों में बड़े बड़े फ्लाईओवर बन जाए, सड़कें बन जाए, मेट्रो बन जाए, यानी गांवों कस्बों से दूर और हमारे घर के बाहर जो काम होता था, जिसका सामान्य मानवी से लेना देना नहीं था, उसे विकास माना गया। बीते वर्षों में देश ने इस सोच को बदला है। आज देश दोनों दिशाओं में काम करना, दो पटरी पर चलना चाहता है। देश को नए इंफ्रास्ट्रक्चर की भी जरूरत है, इंफ्रास्ट्रक्चर पर भी लाखों करोड़ों खर्च हो रहा है, उससे लोगों को रोजगार भी मिल रहा है, लेकिन साथ ही सामान्य मानवी के जीवन की गुणवत्ता सुधारने के लिए, ईज ऑफ लिविंग के लिए नए मानदंड भी स्थापित कर रहे हैं। गरीब के सशक्तिकरण को आज सर्वोच्च प्राथमिकता दी जा रही है। जब दो करोड़ गरीब परिवारों को घर दिए जाते हैं तो इसका मतलब होता है कि वो अब सर्दी, गर्मी, बारिश के डर से मुक्त होकर जी पाएगा। इतना ही नहीं, जब खुद का घर होता है ना, तो आत्मसम्मान से उसका जीवन भर जाता है, नए संकल्पों से जुड़ जाता है और उस संकल्पों को साकार करने के लिए गरीब परिवार समेत जी जान से जुड़ जाता है, दिन रात मेहनत करता है। जब 10 करोड़ परिवारों को शौच के लिए घर से बाहर जाने की मजबूरी से मुक्ति मिलती है तो इसका मतलब होता है कि उसका जीवन स्तर बेहतर हुआ है। वो पहले सोचता था कि सुखी परिवारों के घर में ही टॉयलेट होता है, शौचालय उन्हीं के घर में होता है, गरीब को तो बेचारे को अंधेरे का इंतजार करना पड़ता है, खुले में जाना पड़ता है। लेकिन जब गरीब को शौचालय मिलता है तो वो अमीर की बराबरी में अपने आप को देखता है, एक नया विश्वास पैदा होता है। इसी तरह जब देश का गरीब जनधन खाते के जरिए बैंकिंग व्यवस्था से जुड़ता है, मोबाइल बैंकिंग गरीब के भी हाथ में होती है, तो उसे ताकत मिलती है, उसे नए अवसर मिलते हैं। हमारे यहां कहा जाता है, सामर्थ्य मूलम सुखमेव लोके, अर्थात हमारे सामर्थ्य का आधार हमारे जीवन का सुख ही होता है। जैसे हम सुख के पीछे भागकर सुख हासिल नहीं कर सकते, बल्कि उसके लिए हमें निर्धारित काम करने होते हैं, कुछ हासिल करना होता है। वैसे ही सशक्तिकरण भी स्वास्थ्य, शिक्षा, सुविधा और गरिमा बढ़ने से होता है। जब करोड़ों गरीबों को आयुष्मान योजना से मुफ्त इलाज मिलता है तो स्वास्थ्य से उनका सशक्तिकरण होता है। जब कमजोर वर्गों के लिए आरक्षण की सुविधा सुनिश्चित की जाती है तो इन वर्गों का शिक्षा से सशक्तिकरण होता है। जब सड़कें शहरों से गांवों को भी जोड़ती हैं, जब गरीब परिवारों को मुफ्त गैस कनेक्शन, मुफ्त बिजली कनेक्शन मिलता है, तो ये सुविधाएं उनका सशक्तिकरण करती हैं। जब एक व्यक्ति को स्वास्थ्य, शिक्षा और सुविधाएं मिलती हैं तो अपनी उन्नति के बारे में, देश की प्रगति के बारे में सोचता है। इन सपनों को पूरा करने के लिए आज देश में मुद्रा योजना है, स्वनिधि योजना है। भारत में ऐसी अनेकों योजनाएं गरीब को सम्मानपूर्ण जीवन का मार्ग दे रही है, सम्मान से सशक्तिकरण का माध्यम बन रही है। भाइयों और बहनों, जब सामान्य मानवी के सपनों को अवसर मिलते हैं, व्यवस्थाएं जब घर तक खुद पहुंचने लगती हैं, तो जीवन कैसे बदलता है, ये गुजरात बखूबी समझता है। कभी गुजरात के एक बड़े हिस्से में लोगों को, माताओं बहनों को पानी जैसी जरूरत के लिए कई कई किलोमीटर पैदल जाना पड़ता था। हमारी सभी माताएं बहनें साक्षी हैं। ये राजकोट में तो पानी के लिए ट्रेन भेजनी पड़ती थी। राजकोट में तो पानी लेना है तो घर के बाहर गड्ढा खोद करके नीचे पाइप में से पानी एक एक कटोरी लेकर के बाल्टी भरनी पड़ती थी। लेकिन आज सरदार सरोवर बांध से, सौनी योजना से, नहरों के नेटवर्क से उस कच्छ में भी मां नर्मदा का पानी पहुंच रहा है, जहां कोई सोचता भी नहीं था। और हमारे यहां तो कहा जाता था कि मां नर्मदा का स्मरण मात्र से पुण्य मिलता है। आज तो स्वयं मां नर्मदा गुजरात के गांव-गांव जाती है, स्वयं मां नर्मदा घर-घर जाती है, स्वयं मां नर्मदा आपके द्वार आकर के आपको आशीर्वाद देती है। इन्हीं प्रयासों का परिणाम है कि आज गुजरात शत प्रतिशत नल से जल उपलब्ध कराने के लक्ष्य में अब ज्यादा दूर नहीं है। यही गति आम जन के जीवन में, यही बदलाव अब धीरे धीरे पूरा देश महसूस कर रहा है। आजादी के दशकों बाद भी देश में सिर्फ तीन करोड़ ग्रामीण परिवार पानी के नल की सुविधा से जुड़े हुए थे, जिनको नल से जल मिलता था। लेकिन आज जल जीवन अभियान के तहत देश भर में सिर्फ दो साल में, दो साल के भीतर साढ़े चार करोड़ से अधिक परिवारों को पाइप के पानी से जोड़ा जा चुका है। और इसीलिए मेरी माताएं बहनें मुझे भरपूर आशीर्वाद देती रहती हैं। भाइयों और बहनों, डबल इंजन की सरकार के लाभ भी गुजरात लगातार देख रहा है। आज सरदार सरोवर बांध से विकास की नई धारा ही नहीं बह रही, बल्कि स्टैच्यू ऑफ यूनिटी के रूप में विश्व के सबसे बड़े आकर्षण में से एक आज गुजरात में है। कच्छ में स्थापित हो रहा रिन्यूएबल एनर्जी पार्क गुजरात को पूरे विश्व के रिन्यूएबल एनर्जी मैप से स्थापित करने वाला है। गुजरात में रेल और हवाई कनेक्टिविटी के आधुनिक और भव्य इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट बन रहे हैं। गुजरात के अहमदाबाद और सूरत जैसे शहरों में मेट्रो कनेक्टिविटी का विस्तार तेजी से हो रहा है। हेल्थ केयर और मेडिकल एजुकेशन में भी गुजरात में प्रशंसनीय काम हो रहा है। गुजरात में तैयार हुए बेहतर मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर ने 100 साल की सबसे बड़ी मेडिकल इमरजेंसी को हैंडल करने में बड़ी भूमिका निभाई है। साथियों, गुजरात सहित पूरे देश में ऐसे अनेक काम हैं जिनके कारण आज हर देशवासी का, हर क्षेत्र का आत्मविश्वास बढ़ रहा है। और ये आत्मविश्वास ही है जो हर चुनौती से पार पाने का, हर सपने को पाने का एक बहुत बड़ा सूत्र है। अभी ताजा उदाहरण है ओलंपिक्स में हमारे खिलाड़ियों का प्रदर्शन।
इस बार ओलंपिक्स में भारत के अब तक के सबसे अधिक खिलाड़ियों ने क्वालिफाई किया है। याद रहे, ये 100 साल की सबसे बड़ी आपदा से जूझते हुए हमने किया है। कई तो ऐसे खेल हैं जिनमें हमने पहली बार क्वालिफाई किया है। सिर्फ क्वालिफाई नहीं किया बल्कि कड़ी टक्कर भी दे रहे हैं। हमारे खिलाड़ी हर खेल में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन कर रहे हैं। इस ओलंपिक में नए भारत का बुलंद आत्मविश्वास हर गेम में दिख रहा है। ओलंपिक्स में उतरे हमारे खिलाड़ी अपने से बेहतर रैंकिंग के खिलाड़ियों को, उनकी टीमों को चुनौती दे रहे हैं। भारतीय खिलाड़ियों का जोश, जुनून और जज्बा आज सर्वोच्च स्तर पर है। ये आत्मविश्वास तब।
अखाड़ा में अब खबर चीन की चाल को भारत में अंजाम देने वाले मोहरे की। वो मोहरा जो है तो हिंदुस्तान में, लेकिन ऑर्डर देश के दुश्मन चीन का मानता है। ये बात हो रही है लेफ्ट पार्टियों और उनके नेताओं की, क्योंकि भारत के पूर्व विदेश सचिव विजय गोखले ने अपनी किताब में लेफ्ट पार्टियों और चीन की जुगलबंदी पर बड़ा पर्दाफाश किया है। विजय गोखले ने अपनी किताब में परमाणु समझौते पर बड़ा दावा किया है। News18 के नीरज कुमार की खबर है कि चीन ने 2007 और 2008 के बीच भारत और अमेरिका के बीच हुए परमाणु समझौते का विरोध करने के लिए लेफ्ट पार्टियों का इस्तेमाल किया था। अंग्रेजी अखबार द इंडियन एक्सप्रेस में छपी रिपोर्ट के मुताबिक विजय गोखले ने दावा अपनी किताब the long game how the Chinese negotiate with India में किया है। 2007 से 2009 के बीच जब भारत और अमेरिका के बीच न्यूक्लियर डील की चर्चा चल रही थी, तब गोखले विदेश मंत्रालय में चीन से जुड़े मामले देख रहे थे। नीरज कुमार हमारे साथ जुड़ रहे हैं और न्यूज रूम से अमिताभ सिन्हा भी हमारे साथ जुड़ेंगे। लेकिन नीरज, सबसे पहले मैं आपसे जानना चाहूंगा, काफी बड़ा दावा है, सबसे बड़ा दावा ये कि लेफ्ट पार्टी और इनके नेता थे जो कि इस न्यूक्लियर डील को ना होने की पूरी कवायद में थे और ये पूरा कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना के इशारे पर हो रहा था।
और आनंद, आपको याद होगा कि किस तरह से तब यानी प्रधानमंत्री मनमोहन सिंह अपनी बातों पे अडिग थे कि वो न्यूक्लियर डील को पारित करा के ही रहेंगे। उससे जुड़ा हुआ जो बिल था संसद में पारित होना था और लेफ्ट पार्टियां जो कि सहयोगी पार्टियां थी तब जब यूपीए सरकार को उनका समर्थन था, सरकार में शामिल नहीं थे, लेकिन लगातार वो विरोध कर रहे थे। और अभी जो खुलासा हुआ, देखिए अभी हाल में चीनी दूतावास की तरफ से एक सौ साल वहां की चीन की कम्युनिस्ट पार्टी के सौ साल पूरे होने पर एक कार्यक्रम का आयोजन किया गया था वर्चुअल तौर पे, जिसमें तमाम राजनीतिक दलों के लोग, जो लेफ्ट पार्टियों, लेफ्ट विचारधारा वाली पार्टियां हैं, उनसे जुड़े लोग शामिल थे। तो आप इस तरह के कार्यक्रम में शामिल होते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जो खुलासा विजय गोखले ने अपनी किताब के जरिए किया है और मंडारिन भाषा, मंडारिन जो भाषा है वो चीन की, उस पर उनका कमांड है, बतौर राजनयिक वो वहाँ रहे हैं लंबे वर्षों तक, बीस साल तक चीन में रहे और अपनी किताब के माध्यम से उन्होंने ये अगर दावा किया है कि लेफ्ट की पार्टियों पार्टी लेफ्ट की पार्टियों के नेता जो हैं वो वहाँ जाते थे या तो बैठक के बहाने या अपना इलाज कराने के बहाने, और वहाँ से चीन की सरकार की तरफ से, चीन की कम्युनिस्ट पार्टी की तरफ से ये दबाव होता था कि आप अमेरिका के न्यूक्लियर डील को ना पारित होने दें, क्योंकि उस समय आपको याद होगा कि न्यूक्लियर डील को एक बड़ा मील का पत्थर माना जा रहा था भारत और अमेरिका के संबंधों में, और भले ही उस न्यूक्लियर डील से अब तक कितना फायदा हुआ है भारत को, ये एक अलग बात, इतर बात हो सकती है, लेकिन उसके बाद से अब तक भारत और अमेरिका के संबंध इतने आगे बढ़ चुके हैं और आज जो करीबी रिश्ते हैं दोनों देशों के बीच में, वो एक वजह है।
हम्म। जी। जी।
लेकिन सवाल उठाया गया है लेफ्ट के नेताओं पर और ये कहीं ना कहीं उन पर सवाल खड़ा करता है कि आप विदेशी ताकत, यानी वो ताकत जो कि आपका दुश्मन माना जाता है, उसके इशारे पर आप एक ऐसी पॉलिसी का विरोध कर रहे थे जो भारत के हित में था और एक दोस्ताना देशों के के साथ बेहतर संबंध को।
जी, ये ये आइडियोलॉजी जो है, ये वह ये जो लेफ्ट आइडियोलॉजी जिसकी वो बात करते हैं, ये वामपंथी आइडियोलॉजी, इसका इसकी इसकी जो उपज है ये वहीं चाइना से है। उससे पहले सोवियत रशिया से, अर्स्टवाइल जो सोवियत यूनियन है वहाँ से हुआ करती थी। अमिताभ, अगर इतिहास के पन्नों को थोड़ा पलटा जाए तो सत्तर अस्सी और नब्बे के दशक में जब इंदिरा गांधी और राजीव गांधी अड़े हुए थे कि न्यूक्लियर प्रयोग करना चाहिए और भारत को एक न्यूक्लियर पावर बनने की ज़रूरत है, तब अमेरिका इसका विरोध कर रहा था। लेकिन 2007-2008 की जब बात हो रही है तो क्या ये वही समय काल है जब यूपीए वन से लेफ्ट बाहर निकल गई थी और इसी इंडो यूएस न्यूक्लियर डील पर वो पूरा बवाल हुआ था? अब विजय गोखले कह रहे हैं कि ये सब चीन के इशारे पर किया गया था।
देखिए, विजय गोखले करियर डिप्लोमेट है रहे हैं और विजय गोखले कम से कम अब अपने मृदु, मृदु वचनों के लिए और सही बात बोलने के लिए काफ़ी जाने जाते हैं डिप्लोमेटिक सर्कल्स में। तो मुझे लगता है कि एक चीन के सीधे हस्तक्षेप का भारतीय राजनीति में एक बहुत बड़ा उदाहरण हो सकता है विजय गो, को गोखले की किताब से जो सामने आ रहा है, वो चीन का सीधा हस्तक्षेप, Indo US nuclear deal, Bharat को एनर्जी के क्षेत्र में आत्मनिर्भर बनाने वाला डील, लेफ्ट के समर्थन वाली यूपीए सरकार बहुत मजबूती से चल रही थी। सदन के भीतर सदन के बाहर विपक्ष की भूमिका भी लेफ्ट ही निभाता था। सरकार को वो काम करने से रोकता था। महंगाई को लेकर लेफ्ट पार्टी सदन के अंदर भी मुखर रहते थे। उस समय मुख्य अपोजिशन बीजेपी ही धूमिल हो रही थी।
जी।
ऐसे में अनसेटल करना यूपीए सरकार को इंडो यूएस न्यूक्लियर डील को लेकर, मुझे लगता है भारतीय मामलों में सीमा पर अगर हस्तक्षेप नहीं कर पा रहे थे तो मुझे लगता है कि भारतीय मामलों में, राजनीतिक मामलों में सीधा हस्तक्षेप चीन की शुरुआत उसको माना जा सकता है।
2007-2008 में चीन का सीमा पर भी हस्तक्षेप हुआ था। ये वही समय काल है जब जोरावर फोर्ट को उन्होंने उसको उन्होंने बर्बाद किया था और फिर उसके बाद अगले दो तीन साल में आगे जाकर उन्होंने डेमचोक पर अपना ही पूरा गढ़ बना दिया था। ये जोरावर सिंह का फोर्ट था जो कि भारत के इलाके में आता था, लेकिन चीन ने वहां अतिक्रमण किया था। ये उसी समय काल की बात है जहां अब बीजेपी नेता अमित मालवीय ने इसका हवाला देकर ट्वीट किया है कि लेफ्ट पार्टियों और चीन के रिश्तों पर आ, आ, निशाना उन्होंने साधा है। साथ में अमित मालवीय ने ट्वीट पर लिखा है कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ विश्वासघाती लेफ्ट ने ही चीन के साथ मिलकर भारतीय अमेरिका न्यूक्लियर डील में अड़ंगा डालने की कोशिश की थी। 2007 का ये वही समय था जब सोनिया गांधी ने भी इस डील के मुद्दे पर मनमोहन सिंह से अपना समर्थन खींच लिया था। सोनिया गांधी उस वक्त अगुवाई कर रही थी नेशनल एडवाइजरी काउंसिल की। क्या यह महज संयोग है कि उसी समय चीन की communist party Rajiv Gandhi foundation को फंड दे रही थी? अमित मालवीय जी फोन पर हैं। अमित मालवीय, ये वही समय काल है जब लेफ्ट यूपीए वन से बाहर निकली। अब आप कह रहे हैं कि सोनिया गांधी का भी उस वक्त विरोध था और इसको आप, इसके तार आप राजीव गांधी फाउंडेशन को सीसीपी द्वारा दिए गए डोनेशन से भी जोड़ रहे हैं। अब 2008 में कांग्रेस पार्टी और सीसीपी के बीच में एक पार्टी टू पार्टी एग्रीमेंट भी साइन किया गया था, जिसके लिए राहुल गांधी बीजिंग गए थे।
आनंद, देखिए, जो विक्रम गोखले जो फॉरेन सेक्रेटरी रहे हैं और फॉरेन सर्विसेज में लंबे समय तक रहे हैं, उन्होंने अपनी किताब में खुलासा किया कि जो इंडो यूएस न्यूक्लियर डील हो रही थी उस वक्त लेफ्ट चाइना के इन्फ्लुएंस में उस डील को ब्लॉक करने की कोशिश कर रहा था। और अगर आप संजय बारू की किताब उठाकर देखें, संजय बारू मनमोहन सिंह के मीडिया एडवाइजर थे, उन्होंने अपनी किताब एक्सीडेंटल प्राइम मिनिस्टर में ये लिखा था कि 2007 में तमाम ऐसी मीटिंग हुई जहां पर मनमोहन सिंह ने खुद अपने करीबी जो अधिकारी थे उनसे इस बात को कहा कि सोनिया गांधी उनसे इस डील पे अपना समर्थन वापस ले रही हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
सोनिया गांधी उस वक्त सुपर प्राइम मिनिस्टर थी और एनएसी की अध्यक्षता करती थी।
हम्म।
तो सवाल स्वाभाविक है कि क्या सिर्फ लेफ्ट ही नहीं, कांग्रेस पार्टी और खास तौर से गांधी परिवार भी चाइना के इन्फ्लुएंस में इस डील का विरोध कर रहा था।
हम्म।
अगर आपको ध्यान हो 2006, 2007 और 2008 में लगातार राजीव गांधी फाउंडेशन को, जिसकी अध्यक्षा खुद सोनिया गांधी हैं, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ चाइना और उनके अलग अलग संस्थानों ने फंडिंग दी।
हम्म। हम्म।
तो कहीं ना कहीं ये सवाल खड़ा होना लाजमी है कि क्या हमारे देश की राजनीति और खास तौर पे कांग्रेस और लेफ्ट की राजनीति बाहरी ताकतों से प्रेरित है। तो अगर आप इसका इतिहास देखें तो रशियन इन्फ्लुएंस की बात बार बार आती है।
हम्म। जी। हम्म।
इंदिरा गांधी के काल से इस बात की चर्चा है और मिट्रोकिन आर्काइव जो है इस पे इसको लेके बहुत सारी बातें कही गई हैं और लिखी गई हैं।
हम्म। जी।
लेकिन आज के समकालीन राजनीति में अगर चाइना का इतना इन्फ्लुएंस है और लेफ्ट और स्वयं गांधी परिवार चाइना से या तो फंडिंग ले रहा है अपनी संस्थाओं के लिए या उनके कहने पर देश के हित में जो डील्स हैं उसको अपोज कर रहा है, तो ये बात लोगों के सामने आना जरूरी है।
हम्म। हम्म। जी। जी अमित मालवीय हमसे बात करने के लिए धन्यवाद। 2008 का ये वही काल है जब बीजिंग में राहुल गांधी, आनंद शर्मा सब मौजूद थे और वो उस वक्त शी जिनपिंग भी उस रूम में मौजूद थे। उस वक्त वो वाइस प्रेसिडेंट या कम्युनिस्ट पार्टी में आला कमान पर थे, लेकिन प्रेसिडेंट नहीं थे। और और सीसीपी और कांग्रेस पार्टी के बीच में एक पार्टी टू पार्टी एग्रीमेंट भी उसी समय साइन किया गया था। अब बीजेपी की तरफ से सवाल ये उठाया जा रहा है कि क्या लेफ्ट ही नहीं, क्या कांग्रेस पार्टी भी इसमें शामिल थी कि इंडो यूएस न्यूक्लियर डील को 2006-2007 उस वक्त उस समय काल में उसको ना होने दिया जाए। और मनमोहन सिंह जी ने इतने विरोध के बावजूद ये कहा कि इस डील को होना जरूरी है, ये भारत के लिए आवश्यक है और उसको करना आवश्यक है, और फिर वो डील हुई। आगे बढ़ते हैं, बड़ी खबर आ रही है तालिबान से जुड़ी हुई। तालिबान के बेरहम चेहरे का एक बड़ा सबूत अब सामने निकल कर आया है। तालिबान जल्द से जल्द अफगानिस्तान की सत्ता को मुट्ठी में करना चाहता है, लिहाजा हर दिन क्रूरता की हदें पार कर रहा है। अब आपको तालिबान के जुल्मों की ताज़ा तस्वीर दिखा देते हैं। ये तस्वीरें विचलित कर सकती हैं, इनको हमने मॉर्फ किया है। आपके सामने जो तस्वीर दिख रही है, अफगानिस्तान के हेलमंड प्रांत से दो युवकों के युवकों की हत्या का दिल दहले की, की दिल दहलाने वाली कहानी सामने आई है। News18 के मनोज गुप्ता की रिपोर्ट है कि बच्चों को अगवा करने के आरोप में पकड़े गए दो युवकों को पहले तालिबान कोर्ट की तरफ से मौत की सजा सुनाई गई, फिर उन्हें सरेआम लटका दिया गया, सबके सामने बेरहम तरीके से उनकी हत्या कर दी गई। तालिबानियों की बर्बरता यही नहीं रुकती, लोगों को लोगों में खौफ भरने के लिए दोनों की लाशों को सरेआम लटका दिया गया। लोगों को खौफजादा करने का तालिबान का ये पुराना तरीका है। ये तस्वीरें खौफ से भरने वाली हैं, इसलिए इन्हें ब्लर करना पड़ा हमें। अफगान मीडिया के मुताबिक अफगानिस्तान के जिन इलाकों को तालिबान अब कंट्रोल कर रहा है, वहां इस तरह की कत्लो-गारत के मंजर आम हो चुके हैं। अब तालिबान की क्रूरता ही नहीं, इस क्रूरता को हवा देने वाला कौन है? वो पाकिस्तान है। तालिबान के यार पाकिस्तान की तस्वीरें हम आपको दिखाते हैं। News18 के ही मनोज गुप्ता की खबर है कि तालिबान के मददगार पाकिस्तान से जुड़ी ये खबर है भारतीय खुफिया विभाग के हवाले से न्यूज 18 को अफगानिस्तान युद्ध में तालिबानियों की मदद कर रहे पाकिस्तानी के कई सारे सबूत मिले हैं। न्यूज 18 को पाकिस्तानी सेना के जवानों की तस्वीरें, उनके आईडी कार्ड मिले हैं, जो बताने के लिए काफी है कि किस तरह पाकिस्तान ने अपनी सेना को अफगानिस्तान में तालिबान के साथ जोड़कर तैनात कर रखा है और तालिबानियों की हर तरीके से वो मदद कर रहा है। हमें उन जवानों की भी लिस्ट मिली है जिनकी मौत जनवरी से जुलाई के बीच अफगानिस्तान युद्ध के दौरान हुई। इस बात के भी सबूत मिले हैं कि किस तरह पाकिस्तान के ने अपने लोगों, अपने जवानों की अफगानिस्तान में तैनाती कर रखी है। ये सारे I cards Pakistani soldiers के हैं जो अफगानिस्तान में तालिबानियों के साथ शिरकत कर रहे थे। आपके स्क्रीन के दाईं ओर उर्दू में जो लिखा है, ये सारी उनकी पूरी लिस्ट है। खैबर पख्तूनख्वा से लेकर सिंध, बलूचिस्तान और फिर पाक पंजाब से भी कई सारे ये निकले हैं जो कि जो कि पाकिस्तान के अलग अलग आर्म फोर्सेस के अलग अलग यूनिट्स के जवान हैं, जिनकी लाशों को वापस किया गया। कम से कम उनतालीस ऐसे लाशें थी जिनको वापस किया गया और खुद जनरल बाजवा कुछ ऐसे सैनिकों से जाकर मिले और तालिबानियों से भी जाकर मिले जो कि चमन में अस्पताल में भर्ती हैं। और ये वो तस्वीर है जहां पाकिस्तान के chief of army staff general Qamar Javed Bajwa एक अस्पताल में एक तालिबानी आतंकी से मिलते हुए नजर आए। ये चमन का दृश्य है। यहां पर तालिबानी कम से कम 10 से 12, 18 से 50 की उम्र के तालिबानी जो है वो भर्ती है और इनको मिलने के लिए पाकिस्तान का आर्मी चीफ
हैं अमेरिका को, यूरोपियन यूनियन को, संयुक्त राष्ट्र को कि आप जागें, आप देखें पाकिस्तान कैसे आतंकवाद फैला रहा है, तालिबान को सपोर्ट कर रहा है, डीप स्टेट जो है। तो भारत ही नहीं, पाकिस्तान जो है अफगानिस्तान में भी पूरी तरीके से आतंकवाद समर्थन कर रहा है और कोशिश कर रहा है कैसे डिस्टेबलाइज किया जाए और तालिबान को पूरा स्टेट का रिकग्निशन दिया जाए।
जी आदित्य, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है, क्या पाकिस्तान पर अब कार्रवाई नहीं होनी चाहिए? दुनिया इसे अनदेखी क्यों कर रहा है? और उस तरफ एक और बात है कि चीन के साथ, चीन में चीन के विदेश मंत्री के साथ मुल्ला बिरादर जो तालिबान का फाउंडर है, उसके भी उसके भी उसकी भी तस्वीरें आई हैं।
बिल्कुल, संयुक्त राष्ट्र इस पे मौन बैठा हुआ है। अमेरिका कोशिश कर रहा है कि यूएस ट्रूप विड्रॉल जल्द से जल्द हो और सब जो है इससे कन्नी काट रहे हैं। मैं कहूंगा कि सब चाह रहे हैं कि किसी तरीके से अफगानिस्तान से निकला जा सके, लेकिन आपको देखना पड़ेगा उनकी क्रूरता कितनी ज्यादा है, उनकी बर्बरता कितनी ज्यादा है और डबल स्टैंडर्ड्स और हिपोक्रेसी कितनी ज्यादा है। कब तक आप प्रश्न पूछते रहेंगे लेकिन जवाबदेही नहीं होगी? कब तक आप ट्रांसपेरेंसी, अकाउंटेबिलिटी और सैंक्शंस पाकिस्तान पर नहीं लगाएंगे आतंकवादियों को समर्थन देने का? आपने देखा कुछ दिनों पहले जब कॉमेडियन को मारा, उससे पहले दानिश सिद्दीकी भारतीय पत्रकार को मारा, तब अमरुल्लाह सालेह ने यह भी कहा कि पाकिस्तान जो है।
जी जी।
डिफेंस इक्विपमेंट दे रहा है तालिबान को। तो कब तक जो है मौन रहेगा संयुक्त राष्ट्र, कब तक इंटरनेशनल कम्युनिटी सवाल?
और दानिश सिद्दीकी की आपने बात की आदित्य, दानिश सिद्दीकी को तो पाकिस्तान तालिबानियों ने मारा ही नहीं, उसको फिर अपनी अपनी ट्रकों से रौंदा भी, उसकी हड्डियाँ पसलियाँ टूटी हुई थी जब उसका पार्थिव शरीर उन्होंने वापस किया था और वो भारत लाया गया। उसकी ऑटोप्सी रिपोर्ट जो है वो दिल दहलाने वाली है, किस तरह की बर्बरता उसके साथ की गई है, इस सबको क्यों बर्दाश्त किया जा रहा है, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन फिलहाल अखाड़ा में वक्त हो चला है इस शो को विराम देने का, आपसे नमस्ते कहने का। खबरें जारी रहेंगी News18 India पर, शिवानी के साथ बने रहिए।